हुकूमत डिजिटल खुदमख्तारी के साथ समझौता नहीं करेगी, Ravi Shankar Prasad. वज़ीर Electronics and Information Technology I T Ravi Shankar Prasad ने कहा कि Twitter को नए I T कवायद दो हज़ार इक्कीस तामील के लिए तीन माह का वक्त दिया गया था, उसके बावजूद सोशल मीडिया प्लेटफार्म ऐसा करने में नाकाम रहा है। Ravi Shankar Prasad ने कहा कि Twitter के पास तीन माह का वक्त था, फिर भी बहुत सारे मवाक़े देने के बाद कोई तामील नहीं हुई। उनके ये बयानात उन अतलात के दरमियान सामने आए हैं कि मुकर्ररा वक्त पर कानूनी अफसरान की तकरीरी में नाकामी के बाद Twitter ने हिंदुस्तान में मतलूबा सेफ हार्बर इस्तिस्ना खो दिया है। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान में कारोबार करने के लिए सोशल मीडिया साइटें का इस्तकबाल है, लेकिन उन्हें हिंदुस्तान के आईन की पैरवी करना होगा। हम डिजिटल खुदमख्तारी के साथ समझौता नहीं करेंगे। कुछ लोग Twitter पर सियासत कर रहे हैं, Twitter को असूलों पर अमल करना होगा। उससे कबल ही प्रसाद ने इसी माइक्रोब्लॉगिंग साइट पर यह बात बयान की थी कि यह हैरत ज़दा है कि Twitter जो खुद को आज़ादी इजहार व ख्याल का इलमबरदार जाहिर करता है, जब इंटरमीडिएरी गाइडलाइंस की बात आती है तो वो दानिस्ता तौर पर इनहराफ का रास्ता चुनता है। उसके अलावा हैरान कुन बात यह है कि Twitter सार्फिन के शिकायत का अजाला करने में नाकाम रहता है, जिससे ज़मीन के कानून के मुताबिक अमल तय करने से इनकार किया जाता है। मुल्क के मैनेजिंग डायरेक्टर समेत Twitter के अन्य अहदेदारों को अब किसी भी सार्फ के जरिए प्लेटफार्म पर पोस्ट किए गए गैर कानूनी और इश्तिआल अंगेज मवाद पर पुलिस से पूछताछ और मुजरमाना जिम्मेदारी का सामना करना पड़ सकता है। उसके साथ ही Twitter वो वाहिद अमरीकी प्लेटफार्म बन गए जिसने हिफाजती शील्ड गिनवा दिया, जिसे I T act के सेक्शन उन्नीस के तहत अता किया गया। हालांकि दूसरे यूट्यूब, Facebook.